नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 8 अगस्त 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, हमारे पास में आज दो इश्यूज हैं। एक तो इंटरनेशनल इकोनॉमिक सिचुएशन के बारे में हम समझेंगे कि 2008 का जो सब प्राइम क्राइसिस आया था, या जिसको बोलते हैं ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस, उससे लेकर अभी तक क्या सिचुएशन रही है ग्लोबल इकोनॉमी की और करंट सिचुएशन से कैसे निपटा जा सकता है। दूसरा आर्टिकल रहेगा, दूसरा जो इशू है वो है कि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करने के बाद में क्या हालात हैं, उसको लेकर के एक डिबेट है। तो उसमें पहले तो हम पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में देखेंगे, फिर उसके बाद में कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं उनके ऊपर भी हम फोकस करेंगे। तो ऐसे हमारे पास में टोटल दो इश्यूज है, दोनों को देखते हैं डिटेल में। सबसे पहला काम तो आप एक करो कि Telegram Channel ज्वाइन कर लो, Gargi Classes CA सर्च कर लो, या फिर Gargi Classes सी या फिर जो लिंक दिया हुआ है Telegram Channel का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से ज्वाइन कर लो। ठीक है, ये जो PDFs हैं ये आपको वहाँ मिल जाती हैं, बट ये 24 आवर्स के लिए अवेलेबल होती है। जब भी अपलोड होती है उसके केवल 24 आवर्स तक अवेलेबल होती हैं, फिर उसके बाद में इन PDFs को हटा लिया जाता है वहाँ से। तो आप ज़रूर वो ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, खैर फर्स्ट आर्टिकल हमारा अपना है the great unravelling. देखो, रेवलिंग का मतलब, रेवल का मतलब होता है कि आप कोई भी काम कर देते हो और उस काम में अगर कोई त्रुटि रह जाती है या फिर उसके किए हुए काम को आप अनडन कर देते हो, अनडू कर देते हो ना आप जो भी कोई काम किया हुआ इसको, तो बोले ये चीज़ अभी देखने को मिल रही है। ये जो अनडू हो रहा है ये किसका हो रहा है? तो राइटर एक ही चीज़ पॉइंट हाईलाइट कर रहे हैं कि जो ग्लोबलाइजेशन का ट्रेंड देखने को मिल रहा था ना पिछले 30 सालों में, बोलो उसकी उसकी रिवर्स में देखने को मिल रहा है। अब जाती हुई इकोनॉमीज दिख रही हैं डी ग्लोबलाइजेशन की तरफ। तो ऐसे में बोले इसी को बोला जा रहा है the great unravelling. अब देखते हैं इस आर्टिकल को पूरा डिटेल में। देखो, राइटर हैं साजिद जी चिनॉय। इनका ये कहना है कि सब प्राइम या ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस जो 2008 में आई थी, जब लेमन ब्रदर बैंक कोलैप्स कर गया था और बताया जा रहा है कि कुछ महीनों के अंदर हालत ख़राब हो गई थी वेस्टर्न इकोनॉमीज़ की, ठीक है, 2008 में। तो आप देखोगे कि इसकी 15वीं एनिवर्सरी है वो आ रही है। तो ऐसे में एक बार हम आज की इकोनॉमिक सिचुएशन को समझें और 2008 से लेकर अभी तक सरकारों ने क्या किया है उनके बारे में हम समझें, तो बहुत कुछ एक ट्रेंड देखने को मिलेगा, जिसमें एक जो काम की बात आ रही है वो ये कि कहीं ना कहीं डी ग्लोबलाइजेशन की तरफ मूव करने की टेंडेंसी बन रही है ग्लोबली। ठीक है जी, अब देखो मुद्दा क्या है।
1990 के समय में ग्लोबलाइजेशन बढ़ता है, क्योंकि ये वो समय था जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो जाता है और बहुत सारी इकोनॉमीज है वो क्राइसिस में थी, ठीक है। और उन इकोनॉमीज़ को अपने क्राइसिस के सिचुएशन से निकलने के लिए फिर आईएमएफ वर्ल्ड बैंक से हेल्प लेनी पड़ी। और आईएमएफ वर्ल्ड बैंक जिनको Bretton Woods, Bretton Woods institutions के नाम से जाना जाता है या ब्रेटन वुड्स ट्विंस भी बोला जाता है, इन इंस्टीट्यूशंस का एक ही फंडा था कि भाई आप अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज करो, प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करो और ग्लोबल इकोनॉमी के साथ इंटीग्रेट करो, तब हम आपको फंडिंग देंगे। यही चीज़ हमने की, हमने भी की, क्योंकि हमारे हालात भी ख़राब थे उस टाइम पे। हमने फिर इम्प्लीमेंट की एलपीजी पॉलिसी। तो बोलो 1990 का जो दशक था वो था ग्लोबलाइजेशन को बढ़ावा देने का। 2000 से 2010 के बीच का जो समय था वो ये कि ग्लोबलाइजेशन के आधार पर जो भी अलग-अलग इकोनॉमीज हैं उनको ऊपर उठने का मौका मिला। और उसी समय पर जो वेस्टर्न इकोनॉमीज हैं उनका जो एक बना हुआ था ना, हवा बनी हुई थी कि डेवलप्ड इकोनॉमी है, वो उस तरफ बाकी इकोनॉमीज भी अब बढ़ना स्टार्ट कर चुकी थी। फिर बाद में आती है 2008 की सब प्राइम क्राइसिस या ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस, जिसके चलते चाइना ने शॉक दे दिया। चाइना ने कैसे शॉक दिया? सबसे पहला काम तो ये कि जो वेस्ट में मैन्युफैक्चरिंग होती थी या ब्लू कॉलर जॉब क्रिएट होती थी ना, वो अब चाइना की तरफ शिफ्ट हो गई। कारण क्या हुआ कि अब वेस्ट की जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं वहाँ पर लोगों की अब सीधी बात है लेबर हो गई महंगी, सस्ती लेबर के चक्कर में फिर वो वेस्टर्न इकोनॉमीज में ऑपरेट होने वाली कंपनियां पहुंच गई चाइना में, और चाइना ने उसका फ़ायदा उठाया। चाइना ने वैसे ओपन डोर पॉलिसी स्टार्ट कर दी थी 1978 में, पर इसका फ़ायदा चाइना को लगभग 20 साल बाद में मिलना स्टार्ट हुआ। जैसे आज अगर हम देखें तो अगर हम सही प्रॉपर तरीके से काम करते हैं तो देखा जाए तो पिछले 7-8 सालों में बहुत कुछ गेन भी हुआ है, राइट, जो हमने एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट की थी उससे। अब चाइना ने क्या किया कि जो job blue collar job western economies की थी ना, उनको कर दिया ख़त्म और चाइनीज़ लोगों को जॉब मिल गई, क्योंकि वेस्टर्न कंपनीज आकर के चाइना में मैन्युफैक्चरिंग करने लग गई। और इस वजह से कहीं ना कहीं इसी ब्लू कॉलर जॉब लॉस की वजह से आज के टाइम पर वेस्टर्न कंट्रीज ये सोच रहे हैं कि इसका फ़ायदा चाइना ने बहुत उठा लिया और वही चाइना अब हमें आंखें दिखा रहा है, तो बोला हमें अब कहीं ना कहीं खुद के बारे में थोड़ा सेल्फिश हो जाना चाहिए। वैसे देखा जाए तो पहले भी सेल्फिश ही काम था, प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा था इसलिए तो वो कंपनियां चाइना में गई मैन्युफैक्चरिंग के लिए, पर अब थोड़ा सा जियो पॉलिटिकली भी सोचने लग गए हैं कि भाई अमेरिका को आंखें दिखा रहा है चाइना, तो वो चाइनीज शॉक जो था अब उससे वो यूटर्न लेने की सोच रहे हैं। अब देखो कि 2008 के बाद में चाइना का जो राइज है ना वो बहुत ज़्यादा देखने को हुआ है। क्यों? क्योंकि एक तो होता है कि चाइना खुद प्रोग्रेस कर रहा था, वो तो चलो कर रहा था, पर 2008 का जो ये ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया ना, इसमें वेस्टर्न इकोनॉमीज इतने बुरे तरीके से कोलैप्स कर गई जिसके चलते चाइना की प्रोग्रेस और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखने लग गई और चाइना स्ट्रॉन्गर फॉर्म में इमर्ज होकर के आया। अब आप यहाँ पर खुद देख सकते हो कि यहाँ पर मार्टिन वॉल्फ इकोनॉमिस्ट, उनके द्वारा ये बताया गया कि एडवांस इकोनॉमीज की हालत इतनी खराब है कि 2008 से लेकर के 2018 के बीच में परफॉर्मेंस अगर देखो तो फ्रांस की परफॉर्मेंस में 2008 के कंपैरिजन में, 2008 से पहले के कंपैरिजन में 2008 के बाद में 13% तक रिडक्शन आया है। यूएस में 17% तक रिडक्शन है, यूके में 22% तक रिडक्शन है। तो एक वैक्यूम क्रिएट हुआ कि नहीं कि किस तरीके से इकोनॉमीज हैं वो कमज़ोर पड़ गई, कौन सी? वेस्टर्न इकोनॉमीज। और उसी समय पर चाइना ने अपनी पकड़ और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर ली। तो ऐसी परिस्थितियों में कहीं ना कहीं वेस्टर्न इकोनॉमीज हो गई पीछे। अब ये वेस्टर्न इकोनॉमीज पीछे गई तो इसके पीछे का कारण क्या बताया जा रहा है? देखो, एक तो है फिस्कल पॉलिसी टाइट, ठीक है, इसका मतलब सरकारों ने पैसा खर्च कम किया। आप देखना यहां पर कितना गजब का इक्वेशन सेट हो रहा है। 2008 में सब प्राइम क्राइसिस आए, मंदी आई जबरदस्त, ठीक है। अब उस मंदी को ट्रैक पे लाने के लिए क्या किया गया, वहां पर मॉनेटरी पॉलिसी है ना, मतलब बैंकों ने तो अपनी इंटरेस्ट रेट रिड्यूस कर दी। अब बैंकों ने इंटरेस्ट रेट कम करी तो वहां पर यह टारगेट था कि प्राइवेट सेक्टर को प्रमोशन मिले, लोगों के हाथ में पैसा आए, डिमांड बने, प्राइवेट कंपनीज इन्वेस्ट करेंगी तो ऑटोमेटिकली जॉब भी क्रिएट होगी, इकोनॉमी फिर से ट्रैक पे आ जाएगी। तो वहां पर 2008 के बाद में मॉनेटरी पॉलिसी जो कि सेंट्रल बैंक के द्वारा बनाई जाती है, हर एक बैंक, जैसे हमारे यहाँ पर रिजर्व बैंक है और यूएसए में फेडरल बैंक है, इसी तरीके से सेंट्रल बैंक ऑफ इंग्लैंड है यूके की अगर बात करें तो इन्होंने क्या किया कि अपनी तरफ से काम करना शुरू कर दिया कि भाई हमें थोड़ा सा ईजी पॉलिसी रखनी है। तो इस तरीके से मॉनेटरी पॉलिसी तो लूज कर दी, इसका मतलब इंटरेस्ट रेट्स कम कर दी। बैंक चाहते थे कि कैसे भी करके मार्केट में एक लिक्विडिटी बने, क्योंकि वहाँ मंदी का माहौल था। मंदी के माहौल में आपको क्या करना पड़ता है, डिमांड क्रिएट करनी पड़ती है, क्योंकि डिमांड फंस गई होती है, ठीक है। वहीं पर दूसरी तरफ वहां पर सरकारों ने फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करने के लिए टाइट फिस्कल अप्रोच अपना ली। अब यहां पर उल्टा मामला पड़ गया। क्या हुआ कि एक तरफ तो एक तरफ तो मॉनेटरी पॉलिसी आपने लूज कर दी जिससे कि मार्केट में लिक्विडिटी बढ़े, प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट राइज हो, और दूसरी तरफ फिस्कल पॉलिसी जिसमें सरकारों के द्वारा जो पैसा खर्च किया जाता है, सरकारों ने पैसा कम कर, खर्च करना कर दिया कम, कि बोले बहुत ज़्यादा बर्बाद हो गए, अब पैसा खर्च नहीं करेंगे। इस वजह से जो मॉनेटरी पॉलिसी एक अकोमोडेटिव, एक पॉजिटिव माहौल जो बना पाती ना, वो वहां पर फिस्कल पॉलिसी ने कैंसिल आउट कर दिया। इसकी वजह से जो रिजल्ट उनको चाहिए था वो रिजल्ट नहीं मिला।
तो यहाँ पर तो केस क्या हो गया, 2008 से लेकर के और कोरोना से पहले 2019 तक की बात अगर मैं करूं, 2008 से लेकर के 2019 तक वर्ल्ड की जो एडवांस इकोनॉमीज हैं, वेस्टर्न इकोनॉमीज हैं, उनमें मॉनेटरी पॉलिसी तो कैसी रही, बड़ी लिबरल रही। इंटरेस्ट रेट 0%, 0.1%, अकोमोडेटिव अप्रोच कि भाई खर्च करो पैसा। और वहीं पर फिस्कल पॉलिसी की बात करें तो सरकारों ने बिल्कुल टाइट अप्रोच बना रखी थी, पैसा बिल्कुल भी खर्च नहीं किया। तो कहने का मतलब हो गया कि यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी प्लस में थी और फिस्कल पॉलिसी माइनस में थी। अब क्या होता है, कोविड आता है, कोविड आकर के और इकोनॉमीज को फिर से हिला के चला जाता है, सारी इकोनॉमी एकदम से रुक गई। अब यहाँ पर सरकारों को ये लगा कि भाई अब अगर हमने थोड़ा बहुत भी लोगों के हाथ में पैसा नहीं भेजा तो मार्केट रुक जाएगा, थम जाएगा। तो ऐसे में अब फिस्कल पॉलिसी हुई थोड़ी सी अप्रोचेबल, पॉजिटिव। इसका मतलब सरकारों ने पैसा खर्च करना शुरू कर दिया कि भाई मार्केट में जेएम कीन्स आ गया, क्लासिकल कीन्स अप्रोच, कि हाँ भाई अगर प्राइवेट सेक्टर काम नहीं कर रहा है तो फिर गवर्नमेंट सेक्टर काम करे। और देखो प्राइवेट सेक्टर तो केवल फार्मास्यूटिकल्स में ही ज़्यादा एक्टिव रहा कोविड के टाइम पे और कोविड के बाद में, बाकी एरियाज में प्राइवेट सेक्टर तो बैकफुट पे था। क्यों? क्योंकि मार्केट में जब फ्लो नहीं होता ना तो प्राइवेट सेक्टर जल्दी से इन्वेस्ट नहीं करता। और दूसरी तरफ मॉनेटरी पॉलिसी की इतनी ज़्यादा कोई हलचल थी नहीं, ठीक है। तो फिस्कल पॉलिसी की तरफ से गवर्नमेंट ने क्या देखा, सरकारों ने अपनी तरफ से पैसा खर्च करना शुरू कर दिया कि भाई मार्केट में फ्लो लेकर के आना है। अब ये उल्टा पड़ गया। कैसे उल्टा पड़ा कि फिस्कल पॉलिसी ज़्यादा करने की कोशिश की, एक अप्रोच पॉजिटिव रखी, पैसा खर्च किया, पैसा खर्च किया तो मार्केट में बढ़ गई लिक्विडिटी। आप देखो जो बाइडन ने जो प्रोग्राम बनाया था one point something trillion dollar का प्रोग्राम था, गवर्नमेंट कितना पैसा खर्च करेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगी, वो सारा। अब वन ट्रिलियन डॉलर एकदम से मार्केट में आएगा तो भाई सीधी बात है मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ेगी कि नहीं। अब मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगी कि नहीं, और डिमांड अगर बढ़ गई और सप्लाई आपकी रुकी हुई है क्योंकि जियोपॉलिटिकल टेंशन्स चल रही हैं, तो ऐसे में डिमांड तो बढ़ गई और सप्लाई रुकी पड़ी है, महंगाई बढ़ गई। इस तरीके से वेस्टर्न इकोनॉमीज का उल्टा हाल हो गया कि फिस्कल पॉलिसी ने तो पैसा खर्च करने की कोशिश की और महंगाई बढ़ गई। अब उस महंगाई को कंट्रोल करने की जिम्मेदारी किस पे है, मॉनेटरी पॉलिसी पे। अब मॉनेटरी पॉलिसी हॉकिश अप्रोच अपना रही है, इसका मतलब इंटरेस्ट रेट्स हैं वो अब राइज हो रही हैं। इसका मतलब ये हुआ कि मार्केट में इन्फ्लेशन जो यूएसए में 2% चलती है उसको 8% तक चल चढ़ा दिया इस फिस्कल पॉलिसी ने। अब उसको कंट्रोल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी वहाँ पर इंटरेस्ट रेट्स को राइज कर रही है। तो बोला ये उल्टा खेल हो रहा है वहाँ पे। तो ऐसी परिस्थितियों में ये जो डेवलप्ड इकोनॉमीज है ना, बहुत गजब तरीके के डोलड्रम में झूल रही है पिछले 20 सालों की अगर बात करें या 15 सालों की अगर हम बात करें।
और इसी कंटेक्स्ट को हम पूरा डिटेल में अब समझने वाले हैं। तो देखो 2008 के बाद में फिस्कल पॉलिसी तो टाइट रही, तो बोले ये तो प्रॉब्लम का बोला आधा हिस्सा है। आधा हिस्सा ये भी है कि कोविड के बाद में हाल क्या हो गए, फिस्कल पॉलिसी ने तो अपनी ओपन अप्रोच करी तो वो भी उल्टी पड़ गई। अब ऐसी परिस्थितियों में फिस्कल पॉलिसी भी टाइट करनी पड़ रही है और मॉनेटरी पॉलिसी भी टाइट चल रही है, तो हालात हो रहे हैं वेस्टर्न इकोनॉमीज के ख़राब कि भाई किधर जाएं। अब ये दो पॉलिसीज जब इन टेंडम काम नहीं करती है ना, साथ साथ मिलके काम नहीं करती है, तो प्रॉब्लम हो जाती है। तो यही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि एक तरफ तो 2008 से 2019 तक का टाइम जब फिस्कल पॉलिसी तो बहुत ज़्यादा टाइट रही और मॉनेटरी पॉलिसी बहुत ज़्यादा लूज रही, और इसकी वजह से इनको जो एक सोचा हुआ जो टारगेट था वो अचीव नहीं हो पाया। तो ऐसे में बताया जा रहा है कि एडवांस इकोनॉमीज को कोई फ़ायदा ही नहीं हो पाया, एक पॉलिसी अच्छा करना चाह रही है, दूसरी पॉलिसी ने उसके काट कर दी। तो एक तो पॉइंट यही है कि क्रॉस पर्पस काम हुआ, इस वजह से बोले इन दोनों को कोई, इन दोनों पॉलिसीज़ का कोई बेनिफिट नहीं हुआ। कभी फिस्कल पॉलिसी आगे गई तो मॉनेटरी पॉलिसी ने नेगेटिव कर दिया और इस तरीके से वाइस वर्सा हो गया कोविड के बाद में। ठीक है जी, इस तरीके से मतलब सिचुएशन एक तरीके से क्रॉस हो गई। इसके, इसका नुकसान फिर वहाँ की लेबर मार्केट को उठाना पड़ा। क्यों? क्योंकि जब इकोनॉमिक रिकवरी प्रॉपर नहीं कर पाई ना इकोनॉमीज 2008 के बाद में, तो सीधी बात है जॉब क्रिएट नहीं हो पाई, और जॉब क्रिएट नहीं हुई तो वहाँ पर फिर वो काम चाइना की तरफ शिफ्ट हो गया। तो बोले एक तो लेबर मार्केट का बहुत बड़ा लॉस हुआ, ठीक है ना। दूसरा मॉनेटरी पॉलिसी एक्सेसिव थी, ठीक है। अब एक्सेसिव मॉनेटरी पॉलिसी की वजह से मतलब मार्केट में पैसा ज़्यादा घुमा, मार्केट में पैसा ज़्यादा घुमा तो बोला इन्फ्लेशन आई, इन्फ्लेशन की वजह से इनइक्वालिटीज़ बहुत हो गई। कहने का मतलब जिन लोगों के पास में पैसा था, जिनके पास एसेट थे, वो तो देखो बहुत ज़्यादा पैसे वाले हो गए, ठीक है, क्योंकि मार्केट में सर्कुलेशन पैसे का हो गया, महंगाई बढ़ गई तो एसेट की प्राइस भी बढ़ गई। और वहीं पर दूसरी तरफ जिनके पास पैसा नहीं था वो बेचारे और डाउन चले गए। इसका मतलब सोसाइटी में वहाँ पर इनइक्वालिटीज़ आने लग गई। और इन्फ्लेशन तो हमेशा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, आप खुद एक्सपीरियंस कर सकते हो अपने इंडिया में भी। तो इस तरीके से दूसरी प्रॉब्लम हो गई कि इन्फ्लेशन की वजह से वहाँ पर इश्यूज राइज हो गए, ठीक है। और बताया गया कि जो ज़ॉम्बी फर्म्स हैं, जिनको शेल कंपनीज बोला जाता है, या फिर वो कंपनियां जो मोर और लेस ख़त्म हो गई, वो फिर से राइज हो गई। और टारगेट ये था कि वो कैसे अपने पैसे को सेटल करें। ऐसे में फिर लेबर मार्केट की बात करें तो वो लेबर मार्केट पर और डेंट हो गया। कैसे हुआ देखो, महंगाई अगर बढ़ गई तो सीधी बात है यूरोपियन और अमेरिकन लेबर है वो सैलरी भी ज़्यादा मांगेगा, सैलरी ज़्यादा मांगेगा तो कंपनियां क्या वहाँ पर प्रोडक्शन के लिए इन्वेस्ट करेंगी? आंसर है नो। तो ऐसे में वो चली गई चीप लेबर मार्केट की तरफ, अगेन चाइना।
थर्ड, कि जब ये मॉनेटरी पॉलिसी ईजिंग चल रही थी, क्वांटिटेटिव ईजिंग भी बोला जाता है इसमें, क्या, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, इंटरेस्ट रेट को कम कर रहे हो जिससे मार्केट में लोन ज़्यादा उठे वो सारा। तो इससे क्या हुआ कि क्वांटिटेटिव ईजिंग को ही सारी चीज, सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन समझ लिया वेस्टर्न इकोनॉमीज ने। क्या देखा कि भाई चलो ठीक है, जितना ज़्यादा सस्ते में लोन मिलेगा उतना ही इकोनॉमी रन करेगी, तो बोला फिस्कल पॉलिसी को ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सरकार को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप बैंक के हिसाब से सारा काम टैकल हो जाएगा। तो ऐसे में वो समय क्राइसिस के बाद में जो आया था ना 2008 से 18 के बीच का, बोला उस टाइम पर फंडामेंटल रिफॉर्म्स लाए जा सकते थे इन इकोनॉमीज में, पर वो रिफॉर्म्स नहीं लाए गए। बस ये देख लिया कि मॉनेटरी पॉलिसी कर देगी जो कुछ भी करना है प्रॉब्लम का सोल्यूशन। जबकि इन एडवांस इकोनॉमीज को रीटूलिंग करने की ज़रूरत थी, रीस्किलिंग करने की ज़रूरत थी। और चाइना का जो शौक था एकदम से 2013 के बाद में जिस तरीके से चाइना ने आंखें दिखानी शुरू की है, चाइना को जो काउंटर करने का काम था वो सारी चीज़ें कर सकते थे, इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करना, मतलब वेस्टर्न इकोनॉमीज को ये करना चाहिए था, पर इन्होंने ये नहीं किया। और फिर इसके चलते फोर्थ पॉइंट आ गया, और इसी की वजह से एक बीज बोया गया जिसको बोला जाता है डी ग्लोबलाइजेशन, और उसी को हम बोल रहे हैं the great unravelling. क्यों? अब सीधी बात है कि एक तरफ तो 2008 में इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया जिसकी वजह से एडवांस इकोनॉमीज बर्बाद हो गई, दूसरी तरफ उस इकोनॉमिक क्राइसिस को सेटल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी तो बहुत अच्छा लिबरल काम कर रही थी, बट वहाँ पर फिस्कल पॉलिसी थोड़ी सी टाइट रही। उसका परिणाम क्या रहा, कहीं ना कहीं वहाँ पर इकोनॉमी में जो ग्रोथ रिकवर होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई, बेरोजगारी बढ़ी, और उस बेरोजगारी की वजह से लोगों के दिमाग में क्या आ गया कि बोला हमारी बेरोजगारी का फायदा चीन उठा रहा है। अब चीन के अलावा और जो ग्रोइंग इकोनॉमीज है ना, उनके ऊपर भी फिर बाद में असर पड़ रहा है, क्योंकि अब उन लोगों ने वेस्टर्न इकोनॉमीज में लोगों ने क्या सोच दिया कि भाई अब हमें कहीं ना कहीं ग्लोबलाइजेशन को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जो पैसा है उससे लोग पैसे वाले बन रहे हैं, हम नुकसान में जा रहे हैं। इस तरीके से वहां पर एक माहौल बन गया कि अब हमें कहीं ना कहीं खुद को दूर कर लेना है। इसी का परिणाम है ब्रेग्जिट और इसी का परिणाम है यूएस चाइना ट्रेड वॉर जो आज के टाइम पे चल रहा है। 2018 से पहले किस तरीके की फिस्कल पॉलिसी थी वो सरकारों के लिए घाटा साबित हो गई। फिर उसके बाद में आप देखोगे कि मॉनेटरी पॉलिसी ने कुछ पुश करने की कोशिश की तो वहां पर इन्फ्लेशन बढ़ गई और बैंकों में फिर बाद में इंटरेस्ट रेट बढ़ानी पड़ी जिससे कि मार्केट से पैसे को रोका जा सके, जो कि अभी चल रही है। आप खुद देखो कितना इंटरेस्ट रेट चल रही है, तीन चार पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट। जो इंटरेस्ट रेट यूरोप जैसे या वेस्ट यूएसए में पॉइंट टू पॉइंट थ्री परसेंट के लगभग इंटरेस्ट रेट चलती थी, वो चार पाँच छः परसेंट तक पहुंच रही है। इसका मतलब वहां पर बहुत ज़्यादा टाइट इशू चल रहे हैं।
अब देखो कि वहां की एक तो ग्रोथ रेट और दूसरी वहां पर बोरोइंग कॉस्ट, वो दोनों चीजें जो है वो हाई चल रही है। और दूसरी तरफ पब्लिक डेट की बात करें, सरकारों पर कर्जा वो भी बना हुआ है। सरकारों पर कर्जे वाला का तो आपको पता ना क्या हाल हुआ है अभी कि यूएसए की जो सरकार है अभी अभी current administration, Joe Biden administration, उनको यूएसए के lower house, house of representative से अप्रूवल लेना पड़ रहा है कि भाई पैसा कम पड़ रहा है, बजट आने में अभी टाइम है, कुछ हमें फंडिंग की रिक्वायरमेंट होगी, राइट। तो ऐसे में वो रिपब्लिकन पार्टी, डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी से अप्रूवल ले रहे हैं। इस तरीके की सिचुएशन बन रही है वहाँ पे। तो हालत हो रही है ख़राब वेस्टर्न इकोनॉमीज़ की। तो हाल क्या है कि 2008 से 2018 तक का सीन आपको क्लियर हो गया, और जब से पेंडेमिक आया उसके बाद का सीन अभी आपको क्लियर है। तो इसका मतलब ये हो गया कि वहां पर सही पॉलिसी अप्रोच बन ही नहीं पा रही है, उल्टा उनको खुद को ही वो अप्रोचेस परेशान कर रही है। ठीक है, जो फिस्कल पॉलिसी पहले टाइट थी वो कोविड के बाद में फिस्कल पॉलिसी ईजी हो गई। जो मॉनेटरी पॉलिसी पहले लिबरल थी वो अब कोविड के बाद में टाइट हो गई। इसके चक्कर में पहले तो फिस्कल पॉलिसी वहां पर ग्रोथ नहीं कर पाई और अब मॉनेटरी पॉलिसी उनके लिए सर का दर्द बनी हुई है। तो हालत हो रही है खराब वेस्टर्न इकोनॉमीज की, और इसी के चलते वो कहीं ना कहीं टाइट अप्रोच अपना रहे हैं, प्रोटेक्शनिज्म की अप्रोच अपना रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि चाइना से हमें डी रिस्क करने की ज़रूरत है, हमें ग्लोबल सप्लाई चेन पे चाइना पे कंप्लीटली डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। वो चाह रहे हैं कि कोविड से पहले का जो सिनेरियो था उसको चेंज करके हमें सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ जाना चाहिए। तभी आप देखो वेस्ट में इन्फ्लेशन रिडक्शन एक्ट आता है, चिप्स एक्ट लाया जाता है, इसके अलावा यूरोपियन यूनियन के द्वारा जो कार्बन एमिशन कंट्रोल कर को ध्यान में रखते हुए जो वो एक्ट लाया गया वो चल रहा है। तो ये चीज़ें शो क्या कर रही हैं कि ये जो वेस्टर्न इकोनॉमीज हैं इन्होंने क्या सोच लिया कि खुद के यहाँ पर डोमेस्टिक ब्लू कलर जॉब मतलब मैन्युफैक्चरिंग को रीस्टार्ट करना है। और देखो चाइना जिस तरीके से मिसबिहेव कर गया ना, उसका ये नतीजा है कि अब ज़्यादातर कंट्रीज यू टर्न ले रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन की बजाय डी ग्लोबलाइजेशन को प्रमोट कर रहे हैं। और इसका फिर एक डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट भी देखने को मिल रहा है। जैसे ही यूएसए ने और यूरोप ने ये लॉज बनाए हैं ना, conservative laws, South Korea, Japan, Taiwan, इन्होंने भी इसी तरीके से लोकल मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए लोकल फर्म्स को सब्सिडी देनी स्टार्ट कर दी कि भैया अपने यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करो। अब देखो ये कहीं ना कहीं इंडिया जैसी ग्रोइंग इकोनॉमी के लिए अच्छी बात नहीं है। तो इस तरीके से ये जो माहौल है ना, ये कैसा बन रहा है, बैगर थी नेबर। बैगर थी नेबर का मतलब क्या होता है, ये एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी है, एक अप्रोच है जिसमें एक कंट्री वो पॉलिसीज बनाता है जिसकी वजह से खुद को तो बेनिफिट होता है, बाकी पड़ोसियों के आस पड़ोस के जो पार्टनर्स हैं उनको नुकसान होता है। तो ये काम अभी वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो कर रहे हैं। अब देखो इसके चलते बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स भी राइज हो रहे हैं। सबसे पहला तो रिस्क फैक्टर यहाँ पर जो राइज किया जा रहा है राइटर के द्वारा कि कहीं ना कहीं अब सरकारें हैं ना, स्टेट का रोल आ जाएगा कि भाई किसको तो ज़्यादा प्रमोशन देना है, किसको रोकना है। तो उसमें सरकारें जो हैं वो कहीं ना कहीं अपनी खुद की प्रोडक्टिविटी को भी लॉस करवा देंगी। देखो इंटरनेशनल मार्केट में जब ग्लोबलाइजेशन प्रमोट होता है ना तो कंपटीशन आता है। चाइना के पास में एक चीज़ में एक्सपर्टीज़ है, इंडिया में किसी और चीज़ की एक्सपर्टीज़ है, वेस्टर्न कंट्रीज़ में कोई और चीज़ की क्वालिटी अच्छी है। तो वो जब इंटरनेशनल मार्केट में फ्लॉट करती हैं चीज़ें तो बढ़िया रेट पर बढ़िया क्वालिटी की चीज़ें एक दूसरे के पास अवेलेबल होती हैं। बट अब क्या होगा कि स्टेट मतलब गवर्नमेंट अपनी ही बाउंड्री के अंदर सारा काम करना चाहेगी, तो कुछ चेरी पिकिंग का काम होगा कि कुछ फर्म्स को वो प्रमोट करेंगी, तो वो कहीं ना कहीं खुद की क्वालिटी, खुद की ग्रोथ, प्रोडक्टिविटी उसको तो देखो हार्म करेंगी, और इसका असर कहीं ना कहीं ग्लोबल इकोनॉमी पर भी देखने को मिलेगा। पहला तो ये रिस्क है कि कहीं ना कहीं प्रोडक्टिविटी क्वालिटी बिगड़ेगी। दूसरा, मस्क्यूलर इंडस्ट्रियल पॉलिसी, जिस तरीके से कोशिशें की जा रही हैं कि रोका जाए अपनी खुद की इंडस्ट्रीज को बाहर जाने से और कहा जाए कि अपने ही देश में आप मैन्युफैक्चरिंग करो, तो ये मस्कुलर इंडस्ट्रियल पॉलिसी है। इसमें आप क्या कर रहे हो, रीशोरिंग या फ्रेंड शोरिंग। दैट मीन्स आप या तो बाहर गई हुई कंपनियों को वापस अपने देश में ला रहे हो या ऐसे देश में आप उनको इन्वेस्ट करवाना चाह रहे हो जहां पर आपके दोस्त हैं, लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ में। तो बोले ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक बाल्कनाइजेशन को प्रमोट कर देगा, जो पिछले 30 सालों में ग्लोबलाइजेशन के आधार पर इकोनॉमीज ग्रो कर पाई हैं ग्लोबलाइजेशन का बेनिफिट करके, बोला उसका अब भांडा फूट जाएगा एकदम से। जैसे यूगोस्लाविया एकदम से टुकड़ों में टूट गया था, ठीक है, बोले एग्जैक्टली वैसे ही यहां पर भी टोटल वर्ल्ड इकोनॉमी जो ग्लोबल ग्रोथ थी ना वो एकदम से खत्म हो जाएगी। ठीक है, इसको क्या बोला जा रहा है, इकोनॉमिक बाल्कनाइजेशन, कि जिस तरीके से डी ग्लोबलाइजेशन को बढ़ावा देने की बात हो रही है, ये कहा जा रहा है कि हम तो हमारे खुद के ही देश में मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, प्रोटेक्शनिज्म की अप्रोच है, हाइपर नेशनलिज्म की अप्रोच पे काम कर रहे हो, तो बोले ये कहीं ना कहीं जो लो इनकम कंट्रीज को आगे बढ़ने का जो ग्लोबलाइजेशन ने मौका दिया था वो मौका अब उनके हाथों से छूट जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं इकोनॉमिक बाल्कनाइजेशन हो जाएगा, टूट जाएगी पूरी इकोनॉमी। अब ये प्रॉब्लम है ना, ये केवल ग्लोबलाइजेशन की वजह से नहीं हुई है, इसमें बहुत सारे कारण भी है। इसमें डोमेस्टिक पॉलिसीज है ना, उनका भी फेलियर साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे कि जिस तरीके से आज के समय में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया फोर्थ, इसमें आप क्या कर रहे हो, advance technology, artificial intelligence, machine learning, internet of things, इनकी बातें करते हो। तो बोले ये चीज़ें भी अगर आएगी ना तो क्या गारंटी है कि चाइना के शौक को अगर आप यू टर्न लेना चाह रहे हो, एग्जैक्टली वही चीज़ कि चाइना में जो मैन्युफैक्चरिंग राई हुई उस मैन्युफैक्चरिंग को आप अपने डोमेस्टिक मार्केट में ले भी आए, तो आप ये बताओ क्या ब्लू कॉलर जॉब तो क्रिएट कर पाओगे क्या? क्यों? क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग तो आप इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 के बेसिस पे करोगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड रोबोट और ये काम करेंगे, तो आप ये बताओ कि क्या वहां पर लेबर को काम मिलेगी? ये एक बहुत बड़ा सवाल है, ठीक है। क्योंकि जब कभी भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई है ना, तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने हमेशा लेबर के लिए तो नुकसान ही पैदा किया है, और यही चीज़ अभी देखने को मिल रही है। कहने का मतलब कि ये वेस्टर्न कंट्री सोच तो रहे हैं कि हाँ जी हम हमारी इकोनॉ-, हमारी कंट्रीज, हमारी कंपनीज को अपने यहाँ डोमेस्टिक मार्केट में मैन्युफैक्चर करने के लिए खींच लाएंगे, कर भी लोगे, बहुत बढ़िया है, पर वो क्या आपके लोकल लेबर को नौकरी देगा या फिर वहाँ पर रोबोट्स काम करेंगे? देखने वाली बात ये है। तो बोले इसमें कोई वो दोहराए नहीं है, मुश्किलें होंगी, लेबर को जॉब मिले या ना मिले पता नहीं, इकोनॉमीज तो, अ, ये जो कंपनीज हैं वो फिर भी बेनिफिट उठा लेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर राइटर्स लास्ट में एक ही सजेशन दे रहे हैं कि बोला कोऑर्डिनेटेड ग्लोबल रिस्पॉन्स की ज़रूरत है इन चैलेंजेस को टैकल करने के लिए। हमें ज़रूरत है एजुकेट, ट्रेंड और स्किल वर्कफोर्स की, जो कि टेक्नोलॉजी के साथ में टेक्नोलॉजिकल नो how भी जाने और टेक्नोलॉजी को सब्सटीट्यूट तो नहीं कर सकते, बट टेक्नोलॉजी को बेस्ट पॉसिबल वे में ह्यूमैनिटी के लिए यूज़ करने की कोशिशें की जा सकती है। नहीं तो ये एक क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन साबित हो जाएगा कि देश जो है वो चाहते तो हैं अपने आप को खुद से रीबिल्ड करना, पर बोले ये इनके लिए डिजास्टर साबित हो जाएगा अगर ये सही समय पर काम नहीं किया गया तो, ठीक है। तो इस तरीके से बोला है आज के बता रहे हैं, बोला 80 साल पहले 2025 में 80 साल हो जाएंगे ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस को, जब आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक स्टैब्लिश हुआ था। बोला उस टाइम पर भी इसी तरीके से ही नई ग्लोबल आर्किटेक्चर बनाने की बात की गई थी। बोला आज भी वही ज़रूरत है, आज फिर से बैगर थी नेबर इंडस्ट्रियल पॉलिसी को रोकना ज़रूरी है, नहीं तो क्या होगा कि एक कंट्री अपने बेनिफिट के चक्कर में बारी बाकियों को नुकसान पहुंचा देगा। और ये ग्लोबलाइजेशन में जो कुछ भी हमने गेन किया है ये बहुत मुश्किलों से गेन हुआ है। अगर ये चीज़ें यू टर्न की तरफ चली गई, इसका मतलब जो भी ग्लोबलाइजेशन में आपने किया उसको अंडू कर दोगे तो फिर मेहनत मिट्टी में मिल जाएगी। तो यहाँ पर ज़रूरत है ग्लोबल कम्युनिटी को साथ में आने की, सोच समझ के आगे चलने की। तो ये आर्टिकल था, ठीक है जी, आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल Idea page से abrogation as correction. Article three seventy को हटाने से संबंधित आर्टिकल है, अखिलेश मिश्रा जी के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। बोला 5 अगस्त 2019 को कॉन्स्टिट्यूशन में हमने आर्टिकल 370 को इनइफेक्टिव बना दिया। तो बोला उसमें बहुत सारी चीज़ें थी जिनको करने में गवर्नमेंट ने अपनी प्री प्लानिंग कर रखी थी। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस तरीके से अप्रोच रही और क्या इसके आउटकम्स देखने को मिले अगर हम आर्टिकल 370 को इनइफेक्टिव बनाने की बात करें तो। फर्स्ट तो कि पंडित नेहरू जी के द्वारा 5 भूल की गई थी कश्मीर को लेकर के, वो 5 भूलों को करेक्ट करने का एक मौका मिला। पहली भूल तो ये बता दी कि महाराजा हरि सिंह ने ये कहा जुलाई 1947 में कि हम यूनियन ऑफ इंडिया को ज्वाइन करना चाहते हैं, पर उस टाइम पर उस एग्रीमेंट को मना कर दिया पंडित जी ने। इस वजह से फिर पाकिस्तान को मौका मिल गया, पाकिस्तान अंदर घुस गया। दूसरी बात यह आ गई कि इस मुद्दे में जब पाकिस्तान एंटर हो गया तो हमने उस मुद्दे को फिर बाद में कहते हैं ना कि आ, कहीं ना कहीं हमने यूनाइटेड नेशन में उसको ले ले गए, जबकि यूनिलैटरली हम कुछ कर सकते थे। फिर से जो पीओके आज का जो पार्ट है गिलगित बाल्टिस्तान जो पाकिस्तान के कब्जे में, हम उसको फ्री करा सकते थे, बट यूएन में गए और यूएन ने बोल दिया कि भाई शांति से मुद्दे को सॉर्ट आउट करो। इसका मतलब क्या हुआ कि पाकिस्तान जिसका कोई स्टेक नहीं था उस केस में, ठीक है, जम्मू कश्मीर के मुद्दे में, उसका स्टेक वहाँ पर इन्वॉल्व हो गया और हमने पाकिस्तान को एक तरीके से रेलेवेंट पार्टी के तौर पे इंक्लूड करवा दिया। बोले ये चीज़ बहुत बड़ी गलत हो गई। फिर इसके बाद में बताया जा रहा है कि आपने प्लेबिसाइट की जो बात आई थी उसको बोला अच्छे से ओपन नहीं किया पब्लिक में। प्लेबिसाइट के बेसिस पे ये क्लियर हुआ, मतलब एक तरीके से कि माहौल ये था कि जम्मू कश्मीर की जनता जो है वो इंडिया को ज्वाइन करना चाहती है, पर बोलो वो चीज़ अच्छे से ओपन नहीं होने दी। फिर आर्टिकल 370 आपने ज्वाइन करा दिया, जिसके चलते कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर जो है वो इंडिया का एक प्रॉपर इंटीग्रल पार्ट नहीं बन पाया। बोला तो बहुत गया कि इंटीग्रल पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट है, बट इंपॉर्टेंट मैनर में नहीं हो पाया। और पाकिस्तान का रोल वहाँ पर आ ही गया कि जब कभी भी आप कश्मीर में कुछ किया जाए तो पाकिस्तान की बात किए बिना कुछ हो नहीं सकता। यूनाइटेड नेशन की तरफ से जो डिक्री आई उसको कभी हमने प्रॉपरली फॉलो नहीं किया। फिर बाद में ये बताया कि आर्टिकल 370 को हटाने की कोशिश भी नहीं की गई। कहने का मतलब ये बहुत सारे लॉजिक्स दिए जा रहे हैं कि पंडित नेहरू जी के द्वारा ये काम करेक्ट किए जा सकते थे पर वो नहीं हुए, बट आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करते हुए ये काम करना पॉसिबल हो पाया। दूसरा, आर्टिकल 370 को हटाना भी कोई सीधा खेल नहीं था, क्योंकि इसमें सीधा प्रोविजन आर्टिकल 370 में क्लॉज 3 क्या कहता है कि आर्टिकल 370 को तभी आप चेंज कर सकते हो या रिपील कर सकते हो जब जम्मू कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इस चीज़ को लेकर के रिकमेंडेशन दे। पर सच बात यह है कि जम्मू कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली उन्नीस सौ सत्तावन को ही डिसमिस हो गई थी।
तो ऐसे में आर्टिकल 370 मोर और लेस परमानेंट हो गया। अब इस आर्टिकल को इरेज कैसे किया जाए, तो इसका रास्ता फिर बोला करंट गवर्नमेंट ने निकाला, जिसका परिणाम हुआ आर्टिकल 370 हट गई। कैसे कि वहां पर प्रेसिडेंट रूल चल रहा था, क्योंकि असेंबली तो 2018 में डिसॉल्व हो गई थी, प्रेसिडेंट रूल चल रहा था, तो वहां पर प्रेसिडेंट के डिप्लॉयड इंडिविजुअल कौन, गवर्नर, तो गवर्नर के थ्रू फिर बाद में ये प्रोसेसिंग करवा दी। इसी चीज़ को तो चैलेंज किया हुआ है ऑन सुप्रीम कोर्ट में। अब देखने वाली बात है सुप्रीम कोर्ट क्या वर्डिक्ट देता है क्या नहीं, वो आगे की बात रहेगी। अभी फिलहाल हम समझते हैं कि क्या सिचुएशन थी, क्या क्या पॉइंट्स हैं गवर्नमेंट की तरफ से, या गवर्नमेंट ने ऐसा जो कुछ भी किया कैसे कैसे किया। थर्ड जो पॉइंट है वो ये बता रहे हैं पॉलिटिकल एस्पेक्ट, कि इस तरीके से सिनेरियो क्रिएट किया कि कहीं पर भी पॉलिटिकल राइवल्स हैं वो इस इशू को बहुत ज़्यादा हाईलाइट ना कर दे, क्योंकि ये इशू बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गया था। क्यों? क्योंकि इस मुद्दे के ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी की भी बहुत ज़्यादा नज़रें थी, तो इस चक्कर से बोला इसको बहुत ज़्यादा सेटल करना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी कलाकारी का काम था। फिर चौथी चीज़ ये बताई एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि 370 को हटाना और फिर उसके बाद में वहाँ पर सिचुएशन को नॉर्मलाइजेशन की तरफ मूव कराना, और वो सारा काम वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने देखा। ठीक है, पांचवा security and law and order की बात करें, क्योंकि 2016 में एक डेमो हमने ऑलरेडी देख लिया था जब बुरहान वानी की डेथ हुई और वहाँ पर रैली निकली ज़बरदस्त तरीके से, तो उस केस में कहीं ना कहीं सिक्योरिटी के मुद्दे को हम बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते थे, तभी तो आर्टिकल 370 हटाया। उसके पहले बोले आर्मी को वहाँ पे डिप्लॉय किया गया जिससे कि कोई भी अनफोर्सिन सर्कमस्टांस अगर क्रिएट हो तो उसको हैंडल किया जा सके। और इस चीज़ के लिए सबसे बड़ी बात जो की वो ये कि जो मिलिटेंसी राइज हो रही थी कश्मीर में, उस मिलिटेंसी को कंट्रोल करने के लिए जो फंडिंग सोर्सेज थे उनको डिसमेंटल किया गया कि कैसे भी करके कश्मीर में पैसा ना आए बाहर से इलीगल तरीके से इंडिया को डिस्टेबलाइज करने के लिए। इससे क्या हुआ, जब पैसा रुका तो इसका कहीं ना कहीं एक हमारा सिस्टम, हमारे इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर वहाँ पे हो पाया। फिर बोला जम्मू कश्मीर के लोग, उन्होंने भी बहुत कुछ अपनी तरफ से एक विल दिखाई कि कैसे हमें वो इंडिया के साथ इंटीग्रेट होना चाहते हैं। ठीक है, फिर बताया जा रहा है कि हार्ड लाइन करप्शन बहुत ज़्यादा, मतलब वहाँ पर करप्शन को टैकल करने के लिए एफर्ट्स किए गए। ठीक है, इवन जो इंटरलॉक्यूटर्स गए, ठीक है, कश्मीर और इंडिया के बीच में सेटलमेंट करवाने के लिए, तो उन्होंने भी बोला बहुत सारे गलत मैसेजेस डिलीवर किए, एक तरीके से प्रॉपर काम नहीं किया उन्होंने, तो उसका भी कहीं ना कहीं खामियाजा हमें लॉन्ग टर्म तक समझना झेलना पड़ा। आज बोले वहाँ पर डेमोक्रेसी को प्रमोट करने की पूरी कोशिशें की जा रही है। ठीक है, वहाँ पर टाइम टू टाइम इलेक्शंस करवाने की कोशिश की जा रही है लोकल लेवल पे, नो डाउट डिमांड की जा रही है कि स्टेटहुड रिस्टोर किया जाए, और ये होना भी चाहिए, पर वही चीज़ है कि इसके लिए कंड्यूसिव सिचुएशन बनेगी तब जा कर के ये काम हो पाएगा।
अब देखो सुप्रीम कोर्ट का जो फाइनल काम वर्डिक्ट होगा ना वो हमारी तरफ से होगा। अब आप क्या सोचते हो, मैं क्या सोचता हूँ, राइटर क्या लिख रहे हैं, ऑपोजिशन वाले क्या लिख रहे हैं, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमें केवल ओपिनियन जानना है। अभी फाइनल वर्डिक्ट जो आएगा वो सुप्रीम कोर्ट का होगा। आप यहाँ पर जजमेंटल नहीं हो सकते हो क्या गलत है क्या सही है, कुछ भी सही नहीं है कुछ भी गलत नहीं है, ये आपको समझ लेना चाहिए। कहीं आप अभी माइंड मेकअप कर चुके हो कि गवर्नमेंट ने बहुत बढ़िया काम कर दिया है, या फिर आप ये माइंड मेकअप कर चुके हो कि जी ऑपोजिशन वाले जो बोल रहे हैं वो सच्चाई है। ठीक है, सच्चाई और अच्छा, सच्चाई और गलती की बात हम यहाँ नहीं कर रहे हैं, हम जानना चाह रहे हैं कि क्या सिचुएशन है, ठीक है, और किस तरीके से काम कर रहे हैं। तो जो पक्ष है वो भी हमें जानने की ज़रूरत है, जो विपक्ष है वो भी हमें जानने की ज़रूरत है, और फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट होगा वो फाइनल है ही। ठीक है, इंटरनेशनल कॉम्प्लेक्सिटी को भी सेटल किया कि जिस तरीके से हमारे कश्मीर में वेस्ट में पाकिस्तान, नॉर्थ में चाइना, इनको टैकल करना, और वैसे इंटरनेशनल कम्युनिटी का प्रेशर, आपको पता होगा कि जैसे ही हमने कश्मीर वाले मुद्दे को ये 370 को हटा करके आगे बढ़ने की कोशिश की, तो वेस्टर्न पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स आते हैं, घूम घूम के जाते हैं कश्मीर में कि क्या हालात है, क्या हालात हैं, तो वो चीज़ और देख ली। तो कहने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से पूरे एफर्ट किए हैं कि कैसे भी करके कश्मीर को एकदम प्रॉपर, जम्मू कश्मीर को प्रॉपर मैनर में इंटीग्रेट किया जाए इंडिया के साथ में, ठीक है, और वो बोला उसी के ऊपर काम अभी चल भी रहा है। तो ये तो देखो फेवर की बातें हो गई, किस तरीके से हुआ, और प्रीवियसली भी हमने इस कंटेंट, कंटेंट को देखा है। अब नेगेटिव बातों को हम थोड़ा और नोटिस, वन सेकेंड, ये आर्टिकल है पास वाले, नॉर्मलसी विदाउट कंपैशन। इस आर्टिकल को कहेगा राधा कुमार, ये कश्मीर के लिए इंटरलॉक्यूटर रह चुकी हैं, प्रोबेबली कांग्रेस की गवर्नमेंट के टाइम पे रही होंगी ये। तो इनका ये कहना है कि आर्टिकल्स बहुत आ रहे हैं कि सारी सिचुएशन नॉर्मल हो गई है जब से यूटी बनाई गई है, पर बोला आप एक चीज़ बताओ, 5000 से ज़्यादा लोगों को आपने जेल में क्यों रख रखा है अभी भी, क्यों वहाँ पर फ्रीडम ऑफ प्रेस क्यों नहीं दे रखी, बेरोजगारी बोला वहाँ पर 23.1% के लेवल पे चल रही है, मिलिटेंसी बोला जो वर्चुअली ऑल, वर्चुअली का मतलब हो गया कि मोर और लेस बहुत कम थी, बोलो वो फिर से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से सवाल भी हैं, ठीक है, कि ग्राउंड रियलिटी बोला कुछ और है, ठीक है। और ये बताया जा रहा है कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन की जब साइन करने की बात आई थी तो उस टाइम पे हरी सिंह जो राजा थे, डोगरा कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले जम्मू कश्मीर के राजा हरी सिंह, तो उन्होंने क्लियर कट मैसेज नहीं दिया था कि हाँ जी वो इंडिया को ज्वाइन करना चाहते हैं, वो खुद कंफ्यूज थे और उसी का फ़ायदा बोले पाकिस्तान ने उठाया। अब देखने वाली बात यह है कि इधर आर्ग्यूमेंट्स और काउंटर आर्ग्यूमेंट्स ये सारे पैरेलल हैं। फाइनल वर्डिक्ट जो सुप्रीम कोर्ट का होगा वो हम देखेंगे, ठीक है जी। डिस्कशन में इतना ही है। PDFs के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है, और थैंक यू वेरी मच।